सो हाय गाइस, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Past Pages Stories by Harish. तो गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Vaccine Passport के बारे में। आपको बनना वीडियो में एंड तक, बिना किस टाइम को वेस्ट किए हम टेक ऑफ करते हैं। दोस्तों स्वागत है आप लोगों का आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आप जहां भी होंगे, जैसे भी होंगे, सेफ होंगे। तो गाइस वैसे तो कोविड ने हमारे जीने का तरीका, हमारा ट्रैवल करने का तरीका बदल ही दिया है, लेकिन गाइस 2021 में एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस हुई है जिसका नाम है Vaccine Passport. गाइस मेरे माइंड में भी काफ़ी सवाल आए थे, उम्मीद है आपके माइंड में भी आए होंगे जब आपने इसका नाम सुना होगा, क्योंकि जब हम नॉर्मल पासपोर्ट अप्लाई करते हैं तो हमें काफ़ी फॉर्मेलिटीज़ से गुजरना पड़ता है। लेकिन गाइस ये वो पासपोर्ट नहीं है, इसी के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। इस Vaccine Passport का मतलब होता क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं और डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है इस Vaccine Passport के बारे में। ये पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको सरल हिंदी भाषा में आज की वीडियो में देने वाला हूँ और आपको बनना है वीडियो में एंड तक एक लाइक के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं Vaccine Passport होता क्या है। गाइस Vaccine Passport एक इलेक्ट्रॉनिक सर्टिफिकेट है, ई सर्टिफिकेट, डिजिटल सर्टिफिकेट जो आपके मोबाइल फ़ोन में आ जाता है। गाइस ये इन्फॉर्मेशन रखता है आपके वैक्सीनेशन के बारे में, आपके कोविड नाइन्टीन के टीकाकरण के बारे में ये जानकारी देता है सामने वाले को। इस सर्टिफिकेट में ये लिखा हुआ होता है कि आपका वैक्सीनेशन कब हुआ है और अगर आपको कोविड हुआ है तो आप उससे कब रिकवर हुए हैं। सिर्फ इतनी सी इन्फॉर्मेशन है। इस सर्टिफिकेट में आपके वैक्सीनेशन के बारे में इंफॉर्मेशन होती है। इतना सा सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है। गाइस अगर बात करें, इजराइल पहला देश था जिसने इसको लागू किया और ग्रीन पास के नाम से वो लोग इसे अभी चला रहे हैं। इसके साथ बात करें गाइस, इजराइल ने इस ग्रीन पास के थ्रू लोगों को जिम में एंट्री दी, सिनेमा हॉल में एंट्री दी, सारे अम्यूज़मेंट पार्क्स या फिर आप कह रहे हैं एक्टिविटीज़ में ये एंट्री दे रहा है। जिस पर्सन के पास भी ये ग्रीन पास है वो इजीली वहाँ एंट्री ले सकता है। तो गाइस ये धीरे धीरे करके काफ़ी देश इसको लागू कर रहे हैं। लेकिन गाइस इसके कुछ मुख्य दो फ़ायदे हैं और कुछ नुकसान भी हैं और कुछ टिप्पणी डब्ल्यू एच ओ भी करता है। तो गाइस उसी के बारे में हम आगे अब बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। कहीं ऐसा कहा जा रहा है कि अगर आपके पास Vaccine Passport है और अगर आप किसी देश में ट्रैवल कर रहे हैं तो आप एग्जैम्प्ट हो जाओगे क्वारंटीन से। मतलब अगर आपके पास Vaccine Passport है तो आपको उस देश में, जिस देश में आप जा रहे हैं, क्वारंटीन करने की ज़रूरत नहीं है, सेल्फ आइसोलेशन में रहने की ज़रूरत नहीं है। ये सबसे बड़ा फ़ायदा बताया जा रहा है इस Vaccine Passport का। इससे फ़ायदा ये हुआ कि आपका घूमने जा रहे हैं तो आपका जो क्वारंटीन है तीन, तीन दिन, सात दिन, चौदह दिन, वो पूरा पूरा आपका पैसा, टाइम सब बच जाएगा। तो गाइस ये इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है, no quarantine on vaccine passport. दोस्तों इसका दूसरा फ़ायदा ये बताया जा रहा है कि फॉर एग्जांपल आज तक हम किसी भी कंट्री का वीज़ा अप्लाई करते थे या हम किसी भी कंट्री में विज़िट करने जाते थे तो हमें मेन जो डॉक्यूमेंट चाहिए होते थे वो चाहिए होते थे पासपोर्ट, वीज़ा, हमारा जो होटल बुकिंग, रिटर्न फ्लाइट, ये सब चाहिए होता था। लेकिन गाइस कोविड के बाद दो नए डॉक्यूमेंट और ऐड हो गए थे, या तो आपका कोविड नाइन्टीन पीसीआर टेस्ट या फिर आपका वैक्सीन का सर्टिफिकेट कि आपने डोज ले लिए हैं। लेकिन गाइस इन दोनों वैक्सीन सर्टिफिकेट और पीसीआर टेस्ट की रिपोर्ट को, इन दोनों को रिप्लेस कर रहा है Vaccine Passport. अगर हम बात करें, ये पूरा डिजिटलाइज्ड होने वाला है गाइस। अलग अलग कंट्रीज़ अलग अलग ऐप्स बना रही हैं इसके रिगार्डिंग। तो गाइस इसमें एकदम लेस जो है फिजिकल इंटरफेरेंस होने वाला है, क्योंकि ये पूरा डिजिटल होने वाला है। आप सिर्फ एयरपोर्ट पे जाएंगे, आप अपनी ऐप में अपना बारकोड दिखाएंगे, ऑटोमेटिकली स्कैन होके उनके पास आपका Vaccine Passport पहुंच जाएगा और आपको एंट्री मिल जाएगी ऑनबोर्डिंग के लिए। गाइस ये सीधा सीधा उसके समान है। फॉर एग्जांपल हम बुक माई शो से टिकट बुक करते हैं और हम मूवी देखने जाते हैं, हमारे पास बारकोड आ जाता है, उस बारकोड में हमारी टिकट होती है। वैसा ही गाइस कुछ सिस्टम है इस Vaccine Passport का। ये एज अ बारकोड आपके मोबाइल के अंदर आ जाएगा, एक ऐप, एक अलग-अलग ऐप आएगी अलग-अलग कंट्रीज़ के लिए और गाइस वो मान्य रहेंगी एयरपोर्ट्स पर और आपको बारकोड दिखा के एंट्री ले लेनी है। तो गाइस Vaccine Passport के थ्रू काफ़ी लेस फिजिकल इंटरफेरेंस होने वाला है। जिस तरीके से हम पहले पीसीआर रिपोर्ट दिखानी पड़ती थी, फिर वैक्सीन सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता, तो इन दोनों चीज़ों को यहाँ ये रिप्लेस करने वाला है Vaccine Passport. तो गाइस इस Vaccine Passport की शुरुआत तो इसराइल ने की थी, लेकिन अभी काफ़ी देश जैसे जापान, साउथ कोरिया प्लान कर रहे हैं अपना अपना इसका फॉर्मेट निकालने का। इंडिया की हालांकि कोई अभी ऐसी इंपॉर्टेंट टिप्पणी नहीं है इस पर, लेकिन गाइस डब्ल्यू एच ओ कुछ कहता है इस पर। W H O vaccine passport को एकदम सही डॉक्यूमेंट मानता है, लेकिन गाइस अभी इस स्टेज पे इसे लागू करना डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि सभी को वैक्सीन लगी नहीं है पूरी दुनिया में। इसके अलावा कई कंट्रीज़ है, कई देश है जहां प्रॉपर वैक्सीनेशन अभी नहीं है। तो गाइस वही वाली बात है, ये एक भेदभाव वाली जो फीलिंग है उसको क्रिएट करता है लोगों में। इसके अलावा गाइस इसको ना अभी कंट्रीज़ क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट फॉर ट्रैवलिंग बना रही है। तो डब्ल्यू एच ओ ये कह रहा है कि आप इसे important document for travelling as of now अभी ना बनाएं, क्योंकि सबके पास ये नहीं है। तो गाइस डब्ल्यू एच ओ इसे मान्य कर रहा है, लेकिन गाइस अभी नहीं। डब्ल्यू एच ओ नहीं चाहता कि अभी Vaccine Passport मान्य हो जाए और एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट फॉर ट्रैवल बन जाए कि सभी को वैक्सीन नहीं लगी है। ऐसा नहीं है कि सभी कंट्रीज के सभी पर्सन को वैक्सीन लग चुकी है और सबके पास Vaccine Passport है। तो गाइस ये अभी पॉसिबल नहीं है और आने वाले एक दो साल में ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो गाइस ये कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान थे Vaccine Passport के। गाइस वैसे तो फ़ायदे ज़्यादा हैं, लेकिन गाइस देखते हैं डब्ल्यू एच ओ आगे क्या इस पर कमेंट करता है। लेकिन गाइस इसराइल जैसी कंट्रीज़ ने इसे लागू किया है, धीरे धीरे सारी कंट्रीज़ लागू करेंगी। ये सिर्फ एक डिजिटलाइज सर्टिफिकेट है जो आपकी वैक्सीनेशन की इंफॉर्मेशन रखता है। सिंपल सी बात है, आपके फ़ोन में एज अ बार कोड ये सेव हो जाएगा। तो बस ये था आज का वीडियो, थी आज की इन्फॉर्मेशन। मुझे उम्मीद है आपको ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन सरल भाषा में समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और कर दें हमारे चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि सब्सक्राइब करने से हमें तो मिलता है मोटिवेशन और आपको मिलते हैं रियल टाइम नोटिफिकेशन। मिलेंगे ऐसे ही किसी अच्छे अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।